आज पॉपलर फ्रेंट आफ इंडिया जो 2006 में वजूद वे आई उस दिन है तो उस दिन यूनिटी मार्च के नाम से डिफरेंट सब्जेक्ट के माते हैं आज जो प्रोग्राम है नफरत का सियासत को खतम करो इस उन्वान पर इस प्रोग्राम हुआ है इस देश को एक पैगाम देते हैं यह जो इस देश में जो नफरत का जो सियासत को बंद करना है और यह जो लोग नफरत पैला कर इस पुलिटिकल फाइदा उठाने देखते हैं उनको हरा कर पूरे secular लोग इस देश को बचाने का एक जरुवत है यही पईगाम आज का प्रोग्राम करें देखिए एक बार जारकंड में बैन किया गया फांका high court उसमें clear किया गया कि वो बैन हटा दिया गया कि कुछ भी उसका evidence नहीं है फिर एक बार एक कोशिश कर रहे हैं जो security को threat है उस angle में अगर बैन किया जाता है कोई तन्जीम को मगर एक silly reason से यह बैन किया है यह पार्ट अफ नफरत का एक सियासत को पर्टिक्लरली करनाटक का अंदर एक secular government है कोईलेशन government है एक secular government का जिम्मेदारी बनती पीस्फुल जो प्रोग्राम जो चलता है किदर भी चलता है उस पूस्फुल प्रोग्राम को उनको security देकर करने देना यह constitutional rights है एक constitutional rights को एक ऐसा दम एक प्रिजर करना यह इतना अच्छा नहीं है माई police officer जो भी है उनको भी मैं request करता हूँ देकिए यह जो rights है people rights है democratic rights है यह paper democratic rights को करने के लिए आप देना है क्योंकि आप पूरा popular front of India का पूरा history आप उठा के देगेंगे पूरा records उठा गए कभी भी कोई भी program में नहीं किसी खौम का खिलाफ नहीं कोई किसी दर्म का खिलाफ आई आद्याशक के खिलाफ तो नहीं बात करते हैं जो हमारा rights से constitutional rights उसका बारे में बात करते हैं इसके यह defense standards के लिए घाल